राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ बेसन वाली भिंडी की सूखी सब्जी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्जी बनके तैयार होने वाला है। और सबसे अच्छी बात, बिना लहसुन प्याज के बनाएंगे, बहुत कम टाइम लगेगा इसको बनाने में, कोई तामझाम नहीं, आसान और सिंपल सी रेसिपी है। तो चलिए रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम भिंडी ले लिए हैं, इसे कट कर लेंगे। तो राउंड शेप में हम यहाँ पे कट कर रहे हैं, आप जैसे भी चाहे जिस भी शेप में चाहे इसे कट कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच बेसन, और ये चम्मच छोटा ही है, बड़ा चम्मच नहीं है। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डालें, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। सारे मसाले हम यहीं पे डाल देंगे जो भी डालना है, और नमक भी डाल देंगे टेस्ट के अनुसार यहीं पे। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे, जैसे भी आपको आसान लगे वैसे इसे मिला लीजिए, हाथ से, चम्मच से। चम्मच से नहीं मिल रहा था तो हम हाथ से ही मिला लिए हैं, हाथ से थोड़ा जल्दी मिल जाएगा। अब इसे हम साइड में रखते हैं। गैस पे कढ़ाई चढ़ाए हैं, इसमें डालेंगे तेल। तो जितना आपको तेल पसंद हो, कम ज़्यादा अपने पसंद के अनुसार तेल डाल दीजिए। उसके बाद इसमें आधे चम्मच के करीब काला सरसों हम डाले हैं। तो यहाँ पे सरसों फूट गया है, ढेर सारा करी पत्ता डाल देंगे, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। साथ में दो हरी मिर्ची कट करके डाल लेंगे। अब इसमें डाल देंगे भिंडी, जो बेसन मसाला मिला के रखे हुए हैं, तो पूरे भिंडी को डाल देंगे। और प्लेट में जो भी मसाले बच जाएंगे ना, वो सब आपको इसमें डाल देना है। अच्छे से चला लीजिए, गैस का फ्लेम मीडियम और स्लो के बीच में रखिएगा, ज़्यादा तेज़ गैस नहीं रखिएगा। और अब हम इसे चलाते हुए भून लेंगे, पका लेंगे। बीच बीच में चला दीजिए, फिर छोड़ दीजिए। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखिएगा, कवर नहीं करेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पे हम इसे चलाते हुए पका लेंगे। भिंडी ना बहुत जल्दी पक जाता है, भिंडी को पकने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। यहाँ पे ये पूरी तरह से पक चुका है, देख के भी आपको पता चल रहा होगा। तो हम इसे कवर नहीं किए हैं, चलाते हुए थोड़ी थोड़ी देर पे हम इसे चलाते हुए भून लिए हैं। इससे क्या होता है ना, बेसन भी बहुत अच्छे से भुना जाता है, साथ में भिंडी भी पक गया है, चिपचिपा भी नहीं होगा, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं होगा। और यहाँ पे ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता ऐड कर लिए, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे सर्व कर लेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी बेसन वाली भिंडी की सूखी सब्जी बनके तैयार है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, यकीन है हमें आपको ये सब्जी की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो एक बार बनाइएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।